Hello students, welcome to my channel physics tuition. मैं राहुल कुमार। स्टूडेंट, आज के क्लास में हम लोग H C VERMA chapter 3 के क्वेश्चन नंबर 13 को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन फॉर शॉर्ट आंसर को देख रहे हैं फिलहाल अभी। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, the increase in the speed of a car is proportional to the additional petrol put into the engine. कोई कार जो है उसका स्पीड वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उसमें कितना पेट्रोल, उसके इंजन में कितना पेट्रोल डाला जा रहा है। जितना ज़्यादा पेट्रोल डाल रहे हैं उतना ज़्यादा उसका स्पीड बढ़ता है। क्लियर है? क्वेश्चन आगे पूछ रहा है। अब क्वेश्चन जो पूछ रहा है, is it possible, क्या ये पॉसिबल है to accelerate a car without putting more petrol और लेस पेट्रोल इनटू the engine. बिना ज्यादा या कम पेट्रोल डाले कार को एक्सेलरेट करना क्या संभव है? क्लियर है? तो यहाँ पर जो पहला कंफ्यूजन होता है कुछ स्टूडेंट्स को होता है कि एक्सेलरेट करना है भाई, पेट्रोल हम जब डालेंगे ही नहीं, तो क्वेश्चन तो पहले ही कह रहा है कि पेट्रोल डालेंगे तो एक्सेलरेट होगा, ठीक है, उसका स्पीड बढ़ेगा या जो भी है। तो जब पेट्रोल डालेंगे ही नहीं कम या ज़्यादा तो फिर तो एक्सेलरेट नहीं हो पाएगा। नहीं, एक्सेलरेट करने का मतलब होता है सिंपल, ये पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि वेलोसिटी को चेंज करना है। ACCELERATION का मतलब वेलोसिटी को चेंज करना। वेलोसिटी को आप मैग्नीट्यूड को घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, क्लियर है। और साथ ही साथ अगर वो चीज़ नहीं हो पा रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसके डायरेक्शन को भी अगर चेंज कर देते हैं तो भी हम कहेंगे कि कार जो है एक्सेलरेटेड मोशन में चल रहा है। तो ये पॉसिबल है। जैसे अगर कार मान लिया किसी कर्व्ड पाथ पर मूव कर रहा हो या सर्कुलर पाथ पर मूव कर रहा हो तो क्या होगा। सपोज कीजिए कि कार जो है किसी कर्व्ड पाथ पर मूव कर रहा है कंटिन्यू 20 मीटर पर सेकेंड से। Let just imagine, यहाँ भी 20 मीटर पर सेकेंड इसका स्पीड है, यहाँ भी 20 मीटर पर सेकेंड इसका स्पीड है, यहाँ भी 20 मीटर पर सेकेंड स्पीड है। क्लियर है? तो आप देख सकते हैं इसका स्पीड में किसी तरह का कोई चेंजेस नहीं हो रहा है। क्लियर है? मतलब हमको इसमें पेट्रोल डालने या निकालने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन के हिसाब से स्पीड उसका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है पेट्रोल के। क्लियर? तो स्पीड अगर हम मेंटेन रखते हैं तो पेट्रोल को कुछ करने की जरूरत नहीं है, कम या ज्यादा करने की जरूरत नहीं है पेट्रोल को। क्लियर है? इवन then ये कार जो है एक्सेलरेटेड मोशन में जा रहा है क्योंकि इसका वेलोसिटी का डायरेक्शन कंटिन्यू चेंज हो रहा है। वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो रहा है मतलब वेलोसिटी चेंज हो रहा है, क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है तो उसका डायरेक्शन में चेंज हुआ तो वेलोसिटी चेंज हुआ, वेलोसिटी चेंज हुआ मतलब कि कार जो है एक्सेलरेटेड मोशन में चल रहा है। और सिमिलरली आप देख सकते हैं अगर मान लिया ये कांस्टेंट स्पीड से मान लिया सर्कुलर पाथ पर भी अगर मूव कर रहा हो तो भी सेम सिचुएशन है। आप देख सकते हैं स्पीड कांस्टेंट है लेकिन वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज कर रहा है, मतलब कि कार जो है एक्सेलरेटेड मोशन में चल रहा है। और इसको हम कहते हैं यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION का ये केस होता है, यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION का केस इसको हम कहते हैं। क्लियर है? तो इसका आंसर क्या होगा? अगर इसका आंसर आप लिखना चाहें तो पूछ रहा है कि is it possible, क्या ये पॉसिबल है? तो yes, yes it is possible, it is possible to accelerate a car a car without putting more petrol, without putting more petrol, without putting more petrol or less petrol, or less petrol into the engine, if ये पॉसिबल है कार को एक्सेलरेट करना बिना इसमें पेट्रोल डाले या इसमें से पेट्रोल कम किए हुए, if car moves on a curved और circular path with constant speed, with constant speed, अगर कांस्टेंट स्पीड के साथ मूव करेगा तो क्या होगा, उस केस में भी वेलोसिटी का डायरेक्शन चूंकि कंटिन्यू चेंज होगा, मतलब एक्सेलरेटेड मोशन में होगा, तो और ज़्यादा आप अपने लैंग्वेज में लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर है? तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ। Thank you.